हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.3 का Question number 6। तो Question number 6 क्या कहता है? Check whether the given fractions are equivalent. तो हमें यहाँ पे चेक करना है ये जो पेयर दे रखे हैं क्या ये इक्विवेलेंट हैं या फिर नहीं हैं। इक्विवेलेंट के बारे में हम जानते हैं कि अगर किसी फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम नंबर से मल्टीप्लाई या सेम नंबर से डिवाइड किया जाए तो जो नंबर हमें मिलता है उसी को हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बोलते हैं। तो अब यहाँ पे हमें चेक क्या करना है कि क्या ये फ्रैक्शन और ये फ्रैक्शन इक्विवेलेंट है या फिर नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि इन दोनों fractions को हम इसके सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखेंगे और फिर चेक करेंगे कि जो सिंपलेस्ट फॉर्म आई है वो इक्वल है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे ए वाले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम फाइव बाई नाइन को देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम फाइव बाई नाइन को देखें तो हम ऊपर और नीचे किसी भी कॉमन नंबर से डिवाइड नहीं कर सकते, तो इसका मतलब ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो इसको हम एज it is लिख देंगे फाइव बाई नाइन। अब अगर हम थर्टी बाई फिफ्टी फोर को देखें तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं थर्टी बाई फिफ्टी फोर। तो अब पहले तो हम यहाँ पे डिविजिबिलिटी टेस्ट लगा के देखेंगे। यहाँ पे ये थर्टी है, ये फिफ्टी फोर है। थर्टी जो है वो हमारा टू से डिविजिबल होता है क्योंकि लास्ट में क्या है, जीरो है। जिसके लास्ट में zero two four six eight हो वो नंबर हमारा टू से डिविजिबल होता है। और यहाँ पे फोर है तो इसका मतलब ये दोनों टू से डिविजिबल है। तो हम इन दोनों को टू से डिवाइड कर लेते हैं। सेम नंबर से अगर डिवाइड हो रहा है तो उसको हम डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे थर्टी को अगर टू से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन बचेगा। फिफ्टी फोर को अगर हम टू से डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा हमारा ट्वेंटी सेवन। अब यहाँ पे ये आया हमारा फिफ्टीन अपान ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे अगर हम इसको देखें तो यहाँ पे ये टू से तो डिविजिबल होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे ये फिफ्टीन है, ये ट्वेंटी सेवन है, दोनों ही नंबर टू से डिविजिबल नहीं है। तो टू के बाद क्या आता है थ्री। थ्री के लिए हम क्या चेक करते हैं कि डिजिट्स का जो सम है वो थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। तो यहाँ पे one plus five, one plus five six हो जाएगा और सिक्स हमारा थ्री से डिविजिबल है तो इसका मतलब ऊपर वाला नंबर तो थ्री से डिविजिबल है। नीचे है two plus seven, two plus seven nine होता है, नाइन भी हमारा थ्री से डिविजिबल है तो इसका मतलब ट्वेंटी सेवन भी जो है वो थ्री से डिविजिबल होगा, तो इसको हम थ्री से डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री फाइव जा फिफ्टीन और यहाँ पे थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे ये आ जाएगा नाइन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये भी फाइव बाई नाइन है, ये भी फाइव बाई नाइन है, यानी इक्वल है। तो इसका मतलब ये दोनों फ्रैक्शन जो है वो इक्विवेलेंट होंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे यस they are equivalent. अब हम बी वाला देख लेते हैं। तो बी वाला हमारा क्या दे रखा है, पहला दे रखा है थ्री बाई टेन। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि थ्री जो है वो सिर्फ थ्री से डिविजिबल होगा और वन से डिविजिबल होगा। नीचे टेन दे रखा है, टेन हमारा थ्री से डिविजिबल नहीं होगा, तो इसका मतलब ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म पहले से ही है, तो इसको हम ऐसे ही लिखा रहने देंगे। अब यहाँ पे दूसरा क्या दे रखा है ट्वेल्व बाई फिफ्टी, तो यहाँ पे लिख लेते हैं ट्वेल्व अपॉन फिफ्टी।
अब यहाँ पे ये 12 दे रखा है, इसके लास्ट में 2 है, इसका मतलब ये 2 से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे इसको हम 2 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 6। यहाँ पे लास्ट में 0 दे रखा है, इसलिए ये भी 2 से डिविजिबल होगा। अगर इसको हम 2 से डिवाइड करें तो ये आ जाएगा 25। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो ये 6 है, 6 हमारा 2, 3 और 6 से डिविजिबल होगा। और अगर हम 25 को देखें तो ना ये 2 से डिविजिबल है और ना ये 3 से डिविजिबल है और ना ही ये 6 से डिविजिबल है। तो इसका मतलब ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव जो है वो थ्री अपॉन टेन के इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं no they are not equivalent. तो ये हमारे इक्विवेलेंट नहीं है। सी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो सी वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, seven upon thirteen, five upon eleven. इसको हम ऐसे ही देख सकते हैं कि ये हमारा सेवन क्या है, प्राइम नंबर है, और प्राइम नंबर जो है वो सिर्फ खुद से डिविजिबल होता है। थर्टीन ये भी प्राइम नंबर है, ये भी हमारा सिर्फ खुद से डिविजिबल होगा। तो इसका मतलब ये हमारा पहले से ही सिंपलेस्ट फॉर्म में है। सिमिलरली यहाँ पे ये फाइव दे रखा है, ये इलेवन दे रखा है, फाइव हमारा प्राइम नंबर है, इलेवन भी हमारा प्राइम नंबर है, तो इसका मतलब ये भी हमारा पहले से ही सिंपलेस्ट फॉर्म में दे रखा है। और हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दोनों क्या है, इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब ये भी हमारे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं होंगे। तो यहाँ पे सी वाले के लिए भी वही चीज लिखेंगे, no they are not equivalent fraction. तो ये हमारे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं होंगे। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।